आज हम आपके साथ एक और भयानक मामले पर नजर डालने जा रहे हैं। यह 2015 का एक खौफनाक मामला है, जिसने न केवल अमेरिका को, बल्कि भारत के एक बड़े राज्य को भी हिलाकर रख दिया था। आज के मामले में आरोपी ने अपने दिमाग का पूरा इस्तेमाल किया, जिससे संयुक्त राज्य अमेरिका में एफबीआई कानून प्रवर्तन एजेंसी की रातों की नींद उड़ गई। आप जो तस्वीर देख रहे हैं, उसमें एक आदमी दिख रहा है जो बहुत ही सीधा साधा और मासूम है, लेकिन उसने कुछ ऐसा किया जिसके कारण एफबीआई ने उसके सिर पर दो डॉलर का इनाम रख दिया। लेकिन उसने आखिर क्या किया, आपको जल्द ही पता चल जाएगा। कहानी दो मुख्य किरदारों के इर्द गिर्द घूमती है। एक आदमी जिसका नाम भद्रेश कुमार चेतन भाई पटेल है और एक महिला जिसका नाम पलक पटेल है। भद्रेश कुमार का जन्म 15 मई 1990 को भारत के गुजरात राज्य के वीरमगाम नामक कस्बे में हुआ था। आगे बढ़ने से पहले यह ध्यान देने योग्य है कि गुजरात अपने समृद्ध इतिहास, विविध संस्कृति और प्राकृतिक सुंदरता के लिए जाना जाता है। भद्रेश ने अपनी सारी शिक्षा गुजरात में पूरी की और फिर पासपोर्ट कार्यालय में काम करना शुरू कर दिया। भद्रेश अच्छा कमाता था, लेकिन जब से वह 24 साल का हुआ है, उसके माता पिता उसकी शादी को लेकर चिंतित रहने लगे थे। इसलिए भद्रेश के परिवार ने कुछ रिश्तेदारों और परिचितों से संपर्क किया और कहा, हमें भद्रेश की शादी के लिए एक अच्छी और संस्कारी लड़की ढूंढनी होगी। पलक पटेल की बात करें तो उनका जन्म उन्नीस में हुआ था और वह भी गुजरात की रहने वाली थी। 2014 तक पलक पेशे से शिक्षिका थी और छोटे बच्चों को पढ़ाती थी। हालाँकि पलक की उम्र शादी लायक हो गई थी, इसलिए उसके माता पिता ने उसके लिए वर की तलाश शुरू कर दी। कुछ महीनों बाद पलक के माता पिता की नजर भद्रेश कुमार की प्रोफाइल पर पड़ी। पलक के माता पिता को भद्रेश कुमार की प्रोफाइल के आधार पर भद्रेश एक अच्छा लड़का लगा और जब उन्हें पता चला कि भद्रेश पासपोर्ट ऑफिस में काम करता है तो उन्होंने उससे मिलने का फैसला किया। अगस्त 2013 में भद्रेश कुमार और पलक के परिवार मिले। इस दौरान भद्रेश और पलक ने अपने परिवारों से अलग एक दूसरे से बात की और बातचीत के बाद एक दूसरे को पसंद कर लिया। इसके बाद उनकी शादी तय हो गई और नवंबर 2013 में दोनों ने धूमधाम से शादी कर ली। भद्रेश और पलक दोनों के परिवार इस शादी से बहुत खुश थे और दोनों शुरू से ही अपनी शादीशुदा जिंदगी को खुशी खुशी जी रहे थे। उनकी शादी में किसी तरह की लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ और दोनों ही परिवार उन्हें एक आदर्श जोड़ा मानते थे। शादी को आठ नौ महीने बीत गए और अब भद्रेश ने हनीमून के लिए विदेश जाने की योजना बनाई।
दरअसल, भद्रेश के कई रिश्तेदार विदेश में रहते थे। कुछ रिश्तेदारों का वहाँ कारोबार था तो कुछ नौकरी करते थे। साथ ही भद्रेश की माँ भी अमेरिका में किसी रिश्तेदार के घर रहती थी, जिससे भद्रेश को लगा कि अमेरिका जाना सुरक्षित रहेगा। कुछ दिनों बाद उन्होंने अपनी पत्नी पलक से कहा कि हमारी शादी को कई महीने हो गए हैं, हम आखिरकार हनीमून के लिए अमेरिका जा रहे हैं। ये सुनकर पलक बहुत खुश हुई और फिर भद्रेश ने टूरिस्ट वीजा की व्यवस्था शुरू कर दी। जल्द ही दोनों को वीजा मिल गया, जो कुल छह महीने के लिए वैध था। सितंबर 2014 में यह जोड़ा अमेरिका पहुँचा। भद्रेश की माँ अमेरिका के न्यूजर्सी में एक रिश्तेदार के घर पर रह रही थी और यह जोड़ा सबसे पहले उनसे मिलने न्यूजर्सी गया। वे अमेरिका में रहने वाले कुछ अन्य रिश्तेदारों से भी मिले। कुछ दिनों तक उनके घर पर रहे और अलग अलग शहरों की सैर की। सब कुछ ठीक चल रहा था और पलक ने सोचा कि वे कुछ समय घूमने में बिताएँगे और फिर भारत लौट आएँगे। हालाँकि भद्रेश के मन में एक अलग योजना थी। उसका इरादा पहले एक रिश्तेदार के घर पर रहने और फिर नौकरी खोजने और अमेरिका में अवैध रूप से बसने का था। इसके बाद भद्रेश दूसरे राज्य मैरीलैंड चला गया और वहाँ अपने एक चचेरे भाई से मिला। दरअसल, भद्रेश के चचेरे भाई की डंकिन डोनट्स नाम की एक डोनट स्टोर थी और भद्रेश ने सोचा था कि वह मैरीलैंड में अपने चचेरे भाई के घर पर कुछ समय के लिए रुकेगा और स्टोर पर काम करेगा। अब भद्रेश ने पलक को भी स्टोर पर काम करने के लिए कहा, लेकिन पलक ने डोनट स्टोर पर काम करने से इनकार कर दिया। भद्रेश ने पलक को मनाने की कई बार कोशिश की, लेकिन शुरू में पलक ने उसे कई बार मना किया। हालाँकि कुछ समय बाद पलक डोनट स्टोर पर काम करने के लिए तैयार हो गई। यह स्टोर चौबीसों घंटे खुला रहता था और रात की शिफ्ट के लिए कर्मचारियों की ज़रूरत थी, इसलिए भद्रेश और पलक ने रात की शिफ्ट में काम करना शुरू कर दिया। डोनट स्टोर से थोड़ी ही दूरी पर भद्रेश के चचेरे भाई का अपार्टमेंट था, जो स्टोर का मालिक था, और दंपत्ति उसके साथ वहीं रहने लगे। भद्रेश और पलक डोनट स्टोर पर पूरी रात काम करते थे और दिन में अपनी नींद पूरी करते थे। भद्रेश वहाँ काम करके खुश था, लेकिन पलक इस नौकरी से बहुत परेशान थी। इसलिए पलक अक्सर अपने पति से भारत लौटने की बात करती थी, क्योंकि अब उसे वहाँ रहने में कोई दिलचस्पी नहीं थी। वास्तव में, अंशकालिक नौकरी की आड़ में भद्रेश पलक से लंबे समय तक काम करवाता था और पलक जब विरोध करती थी तो भद्रेश उसकी शिकायतों को नजरअंदाज कर देता था। पलक भारत वापस जाना चाहती थी, लेकिन भद्रेश ज़ोर देकर कहता था कि उन्हें वहीं रहना चाहिए, काम करना चाहिए और घर बसाना चाहिए।
इन असहमतियों के कारण दंपत्ति में लड़ाई होने लगी। एक बार उनका झगड़ा इतना बढ़ गया कि पड़ोसियों को पुलिस बुलानी पड़ी। धीरे धीरे समय बीत रहा था और दोनों के वीजा की अवधि खत्म होने वाली थी। हालाँकि भद्रेश का भारत लौटने का कोई इरादा नहीं था, क्योंकि वह डोनट स्टोर पर काम करके अच्छी तनख्वाह कमा रहा था। लेकिन भद्रेश ने पलक की तनख्वाह अपने पास रखकर अपनी पत्नी को भी काम करने के लिए मजबूर किया। कुछ लेखों के अनुसार पलक की मां ने एक साक्षात्कार में उल्लेख किया कि भद्रेश के परिवार ने पलक पटेल पर अमेरिका में रहने और बसने के लिए दबाव डाला। पलक अपने माता पिता से फोन पर बात करती थी और हमेशा सामान्य रूप से बात करती थी। हालाँकि एक बार जब पलक स्थिति को और बर्दाश्त नहीं कर सकी तो उसने रोते हुए अपने माता पिता को फोन किया और भारत लौटने और वहाँ अपनी शिक्षण नौकरी जारी रखने की इच्छा व्यक्त की। पलक ने अपने माता पिता को यह भी बताया कि भद्रेश भारत वापस नहीं आना चाहता। इसके अलावा पलक ने बताया कि भद्रेश जब गुस्सा होता था तो उसे पीटता था। अपनी बेटी की हालत देखकर पलक के माता पिता बहुत दुखी हुए। नतीजतन 27 मार्च 2015 को वे अपनी बेटी से मिलने मैरीलैंड गए। हालाँकि पलक की हालत देखकर वे चौंक गए। उन्होंने देखा कि पलक और भद्रेश दोनों ही रात भर डोनट स्टोर पर काम करते थे और दिन में सोते थे। इसके अलावा उनके खाने का कोई तय समय नहीं था और कभी-कभी पलक दिन में सिर्फ दो बार ही खाना खा पाती थी। खैर, ये सब देखने के बाद पलक के माता पिता ने भद्रेश से बात करने की कोशिश की, लेकिन भद्रेश ने अपने ससुराल वालों की भी बात नहीं मानी। यह देखकर पलक के माता पिता ने पलक को अपने साथ ले जाने का फैसला किया, भले ही भद्रेश अमेरिका में रहे या नहीं। हालाँकि पलक ने कहा कि वह भद्रेश को मनाने की एक और कोशिश करेगी और उसके साथ भारत वापस आएगी। यह स्पष्ट नहीं है कि पलक को खुद पर भरोसा था या वह भद्रेश से डरती थी, लेकिन उसने अपने माता पिता के साथ भारत आने से इनकार कर दिया। 27 मार्च 2015 को पलक के माता पिता अमेरिका आ गए, लेकिन 7 अप्रैल तक उन्हें उसके बिना ही भारत लौटना पड़ा। इस बीच पलक अपनी दिनचर्या में लग गई। पलक के माता पिता के भारत लौटने के केवल चार दिन बाद 12 अप्रैल 2015 को एक ऐसा दिन जिसे एफबीआई भी नहीं भूल पाएगी, लगभग 945 बजे एक नियमित ग्राहक डंकिन डोनट्स स्टोर में पहुँचा, जहाँ भद्रेश और पलक नाइट शिफ्ट में थे। जब ग्राहक काउंटर पर पहुँचा तो वहाँ कोई नहीं था। ग्राहक ने कई बार आवाज लगाई, लेकिन रसोई से कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई। आश्चर्यचकित, क्योंकि ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था, ग्राहक ने थोड़ी देर इंतजार किया और फिर डोनट्स स्टोर से बाहर निकल गया, जहाँ उसने एक पुलिस अधिकारी को देखा। उसके बाद ग्राहक पुलिस अधिकारी के पास जाता है और सारी बात बताता है।
हालाँकि ग्राहक स्टोर के काउंटर पर रहता है। पुलिस अधिकारी स्टोर के कर्मचारियों को बुलाता है और स्टोर के किचन में जाता है। लेकिन जैसे ही पुलिस अधिकारी किचन के पीछे स्टोर रूम में प्रवेश करता है, वह जो देखता है उससे वह चौंक जाता है। डोनट्स स्टोर में। कुछ ही देर बाद एंबुलेंस बुलाई जाती है और शव को अस्पताल भेजा जाता है। फिर पुलिस डोनट्स स्टोर के मालिक की जांच शुरू करती है और बद्रेश के चचेरे भाई को अपराध स्थल पर बुलाती है। वहां बद्रेश के चचेरे भाई ने पुलिस को बताया कि उस समय बद्रेश कुमार और उनकी पत्नी पलक पटेल स्टोर पर ड्यूटी पर थे। फिर पुलिस स्टोर के निगरानी कैमरों की समीक्षा करना शुरू करती है। फुटेज से पता चलता है कि लगभग नौ पाँच बजे बद्रेश कुमार और उनकी पत्नी पलक पटेल किचन के पीछे स्टोर रूम की ओर जाते हुए फोन पर बात करते हुए दिखाई देते हैं। कहते हैं कि फुटेज में मौजूद आदमी बद्रेश है और उसके साथ मौजूद व्यक्ति का नाम पलक है। फिर कुछ और जांच के बाद पुलिस को एक अलग कहानी का पता चलता है। 12 अप्रैल को पलक और बद्रेश को अपनी नाइट शिफ्ट में काम करना था। करीब 9 बजे दोनों डंकिन डोनट्स स्टोर पर पहुंचे। करीब 915 बजे पलक की मां ने उसे फोन किया, जैसा वह हर दिन करती थी। बातचीत के कुछ मिनट बाद पलक ने भारत लौटने की बात शुरू कर दी। अब तक रात के नौ सौ बीस बज चुके थे और पलक का भाई उससे बात कर रहा था। उसने उससे कहा कि चिंता न करे और उन्होंने 17 अप्रैल को भारत लौटने के लिए उसकी टिकट बुक करने के लिए कुछ पैसे इकट्ठा कर लिए हैं, इसलिए वह जल्द ही वापस आ जाएगी। यह सुनकर पलक को थोड़ा आश्चर्य हुआ और यह देखकर बद्रेश ने पूछा कि वह इतनी हैरान क्यों है। मुझे आपकी मदद की जरूरत नहीं है। घटना के सीसीटीवी फुटेज में हम बद्रेश को पलक के फोन पर बात करते हुए रसोई में घुसते और फिर रसोई के पीछे स्टोर रूम में जाते हुए देख सकते हैं। पलक उसके पीछे पीछे चल रही है। किसी समय बदरेश किसी बात पर क्रोधित हो गया और पलक पर रसोई के चाकू से हमला कर दिया। बदरेश इतना क्रोधित था कि उसने पलक पर इतने वार किए कि उंगलियों पर गिनना मुश्किल होगा। हालांकि सीसीटीवी फुटेज के अनुसार बदरेश ने यह सब सिर्फ एक मिनट में किया, फिर माइक्रोवेव ओवन बंद किया और डोनट स्टोर से बाहर चला गया। उसके बाद बदरेश अपने चचेरे भाई के अपार्टमेंट में गया। वहां उसने अपना पासपोर्ट और कुछ निजी सामान उठाया, एक टैक्सी में बैठा और चला गया। इस बीच अपराध स्थल पर एफबीआई को पलक का मोबाइल फोन, उसका पर्स और उसे मारने के लिए इस्तेमाल किया गया चाकू मिला। जब पुलिस ने पलक के पर्स की जांच की तो उन्हें बद्रेश और पलक दोनों के पासपोर्ट की फोटोकॉपी मिली। उन्हें पलक के पर्स में उनके अपार्टमेंट का पता भी मिला। पुलिस जब उनके अपार्टमेंट में गई तो उन्हें बद्रेश के कपड़े और जूते खून से सने मिले। यह देखकर पुलिस को लगा कि बद्रेश ने पलक को मार डाला है और यही कपड़े बदलकर भाग गया है। अमेरिकी पुलिस ने बद्रेश को खोजने के लिए पूरी रात मैरीलैंड की सड़कों पर खोजबीन की, लेकिन वे उसे कहीं नहीं ढूंढ पाए।
तब तक तेरह अप्रैल को सूरज उग चुका था, जिससे बद्रेश को भागने का पर्याप्त समय मिल गया। पुलिस ने बद्रेश कुमार के लिए गिरफ्तारी वारंट जारी किया और सभी नजदीकी पुलिस स्टेशनों को सूचना दी। उन्होंने स्थानीय चैनलों के माध्यम से भी खबर फैलाई। बद्रेश की तस्वीरें दिखाते हुए कहा, इस आदमी ने एक महिला की हत्या की है। अगर कोई इस आदमी को देखे तो तुरंत पुलिस को सूचित करे। इस बीच पुलिस उस टैक्सी की भी तलाश कर रही थी जिसमें बद्रेश भागा था। पुलिस की मेहनत रंग लाई और पलक की हत्या के चार दिन बाद सत्रह अप्रैल को उन्हें टैक्सी मिल गई। टैक्सी ड्राइवर को बद्रेश की तस्वीर दिखाई गई और कुछ पल सोचने के बाद उसने पुलिस को बताया कि उसने 12 अप्रैल को रात 10 बजे के करीब बद्रेश को उठाया था। बद्रेश ने टैक्सी ड्राइवर से उसे न्यू जर्सी ले जाने के लिए कहा था, जो मैरीलैंड से एक मील दूर है। न्यू जर्सी पहुंचकर बद्रेश एक होटल में गया और टैक्सी का किराया 450 डॉलर था। बद्रेश ने पूरा किराया नकद चुकाया और होटल के अंदर चला गया। टैक्सी ड्राइवर के बयान के आधार पर पुलिस न्यू जर्सी के उस होटल में गई और 13 अप्रैल की सुबह की सीसीटीवी फुटेज की जांच की। पुलिस को पता चला कि बद्रेश कुमार ने 13 अप्रैल को सुबह तीन बजे के आसपास होटल में एक कमरा बुक किया था और उसने वहां नकद भुगतान भी किया था। बद्रेश केवल उस रात रुका और अगली सुबह लगभग 10 बजे होटल से चेकआउट किया। फिर वह होटल की एयरपोर्ट शटल बस से एयरपोर्ट गया। हालांकि उसके बाद किसी को नहीं पता था कि बद्रेश कहां गया। इसका मतलब यह हुआ कि बद्रेश कुमार अब हवाई जहाज या किसी अन्य सार्वजनिक परिवहन टिकट नहीं खरीद सकते थे। इसके अलावा एफबीआई ने बद्रेश के पासपोर्ट पर रोक लगा दी ताकि वह देश छोड़कर भाग न जाए। बद्रेश कुमार के वांटेड होने के पोस्टर हर जगह लगाए गए। पाई ने बद्रेश कुमार के रिश्तेदारों के बारे में भी पता लगाने की कोशिश की, क्योंकि उन्हें लगा कि वह किसी रिश्तेदार के घर छिपा हो सकता है। बद्रेश के कुछ रिश्तेदार न केवल अमेरिका के न्यूजर्सी, केंटकी और इलिनोइस में रहते थे, बल्कि कनाडा और भारत के प्रमुख राज्यों या शहरों जैसे गुजरात, महाराष्ट्र और दिल्ली में भी रहते थे। एफबीआई ने बद्रेश के हर रिश्तेदार से, जिसमें उसके माता पिता भी शामिल थे, कई बार पूछताछ की। हालांकि उन्हें बद्रेश कुमार के बारे में कोई सुराग नहीं मिला। नतीजतन 2018 में एफबीआई ने बद्रेश कुमार को अपनी मोस्ट वांटेड सूची में शामिल कर लिया और उसकी गिरफ्तारी में मदद करने वाली जानकारी के लिए दो डॉलर का इनाम रखा। इंटरपोल ने भी उसे अपनी वांछित अपराधियों की सूची में शामिल किया। एफबीआई और इंटरपोल द्वारा हर संभव प्रयास के बावजूद बद्रेश कुमार का कोई सुराग नहीं मिला। नौ साल हो गए हैं, लेकिन बद्रेश कुमार अभी भी फरार है। बद्रेश पर first degree murder, second degree murder, first degree हमला, सेकंड डिग्री हमला और चोट पहुंचाने के इरादे से खतरनाक हथियार रखने के आरोप है।
इस केस को लेकर कई सवाल उठे हैं, खासकर तब से जब बद्रेश कुमार 12 अप्रैल 2015 को लापता हुआ और एफबीआई ने 20 अप्रैल के बाद ही उसके पासपोर्ट पर रोक लगाई। यह संभव है कि बद्रेश कुमार उन सात दिनों के दौरान अमेरिका छोड़कर किसी दूसरे देश चला गया हो। चूँकि बद्रेश भारत में पासपोर्ट ऑफ़िस में काम करता था, इसलिए यह भी सवाल उठता है कि क्या पलक की हत्या से पहले उसके पास कोई फर्जी पासपोर्ट था। इसके अलावा टैक्सी ड्राइवर ने एफबीआई को बताया कि जब बद्रेश उसकी टैक्सी में बैठा था तो वह बिल्कुल सामान्य व्यवहार कर रहा था। उसके चेहरे से ऐसा नहीं लग रहा था कि वह किसी तनाव में था। यहाँ तक कि पुलिस ने बद्रेश के रिश्तेदारों से उसका नंबर लेकर उसे ट्रैकिंग पर डालने के बाद भी कोई फ़ायदा नहीं उठाया। जिस अपार्टमेंट में बदरेश और पलक रहते थे, वह असल में बदरेश के चचेरे भाई का था और हत्या के बाद जब बदरेश अपने फ्लैट में लौटा तो क्या उसके चचेरे भाई ने उसे देखा था? हालाँकि एफबीआई को यह भी संदेह है कि बदरेश अमेरिका में अपने किसी रिश्तेदार के घर छिपा हो सकता है। इस मामले में कई सवाल है, लेकिन जवाब नहीं। सच तो यह है कि दुनिया की सबसे बड़ी जाँच एजेंसियों में से एक एफबीआई भी बदरेश कुमार को ढूँढने में नाकाम रही है। तो इसके साथ ही पलक पटेल हत्याकांड का मामला यही खत्म होता है। साथ ही अगर आप कोई ऐसा केस सुझाना चाहते हैं जिस पर हम विस्तृत वीडियो बना सके तो आप उस केस का नाम कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं।